अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान सना नूर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम Zindagi Ek Safar। नाज़रीन, आज हमारे साथ हमारी मेहमान मौजूद हैं महनाज़ अख्तर साहिबा, जो कि बेटी वाला कंपनी की ओनर हैं और मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं और सामाजिक कारकुन भी हैं। तो चलते हैं अपने मेहमान की तरफ। अस्सलाम वालेकुम।
जी वालेकुम अस्सलाम। सना कैसी हैं आप?
अल्लाह का शुक्र है, आप कैसी हैं?
जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, सब ठीक ठाक।
महनाज़ साहिबा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाई और आपने कीमती वक्त निकाला हमारे प्रोग्राम के लिए।
शुक्रिया आपका, जो आपके चैनल का शुक्रिया जिन्होंने मुझे मौका दिया आज यहाँ आने का, और आपका शुक्रिया कि मैं तो खैर इस वक्त मेरा एक और भी प्रोग्राम था, वहाँ भी जाना था।
हम्म। अच्छा, ठीक है,
जी, तो फिर मैंने कहा कि नहीं, पहले हमने जाना है यहाँ पे।
थैंक यू सो मच.
तो शुक्रिया आपका, आपके चैनल का।
महनाज़ साहिबा, मैं अपने सवाल की इब्तिदा आपके ही जो कंपनी है उससे मतलब रिलेटेड करूँगी।
जी
मुझे ये बताइए, आपकी कंपनी का नाम जो है वो बेटी वाला कंपनी है, तो ये नाम और ये सोच मतलब किस तरह आपके जहन में आई, किस तरह आपने इस नाम की बुनियाद रखी?
जी जी। अच्छा, असल में बेटी वाला कंपनी का नाम जो है, बेटी वाला ही लोग इस चीज़ को समझ सकते हैं कि भाई इसका नाम क्यों रखा गया है बेटी वाला।
हम्म। जी बिल्कुल, अलग सा और यूनिक सा मतलब नाम है ये।
यूनिक सा नाम है, बिल्कुल आपकी बात ठीक है।
जी। हम्म।
तो हमारी खुद माशाल्लाह तीन बेटी हैं।
जी।
तो जो माँ बहनें जिसके घर में भी होती हैं, बेटी जिसके घर में भी होती हैं, तो उसको काफ़ी इन चीज़ों की सोच होती है कि किसी के लिए अगर अपने किसी के लिए अच्छा करोगे तो अपने लिए भी अच्छा होगा।
हम्म। हम्म।
तो ये है कि 2005 में ज़लज़ला जब हुआ, ज़लज़ले के बाद हम लोगों का ये माइंड, मेरे हस्बैंड का ये क्रेडिट खैर सारा उनको ही जाता है।
अच्छा अच्छा।
जी जी। तो हमारे तो उस वक्त बच्चे छोटे थे, हम तो इतने ज़्यादा कि नहीं कर सकते थे कि इन चीज़ों में।
हम्म। माशाल्लाह साहब सामाजिक कारकुन भी हैं, तो मतलब सोशल वर्कर करने का आपका शुरू से था।
तो सोशल वर्कर अल्हम्दुलिल्लाह।
ठीक है।
तो फिर ये है कि बेटी वाला के नाम से फिर कंपनी बनाई गई। ये हमारी माशाल्लाह बारह साल हो गए, बारह साल से ये कंपनी है।
हम्म। अच्छा।
और कोशिश हमारी ये है कि लोगों के लिए, बेटियों के लिए अच्छा किया जाए।
हम्म।
इसमें यह है कि आसान पैकेज हमने बनाए हुए हैं।
अच्छा।
तो माशाल्लाह हमारे तीन ऑफिस हैं कराची में, गुलिस्तान जौहर में एक ऑफिस है और एक गरीबाबाद में है, एक कोरंगी पे है।
अच्छा। सही। हम्म।
तीन ऑफिस है हमारे। और अब अल्लाह का शुक्र है इस्लामाबाद में भी दो ब्रांचेज़ हमारी वहाँ पे भी खुल गई ब्रांचेज़ दो वहाँ पे, और एक फैक्ट्री हमारी चिनोट के फर्नीचर की वहाँ पे इस्लामाबाद में।
अच्छा, माशाल्लाह से। हम्म।
तो उस हवाले से ये है कि अच्छा लगता है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कि ये कि हम्म। जितना लोगों के लिए सहूलत हम लोगों ने दी है, आप जो चीज़ इस वक्त आपको पता है, एक तो वक्त की कमी है लोगों के पास, दौड़ धूप ज़िंदगी की।
हम्म। जी जी बिल्कुल, यहाँ पे आपकी बात कट करूँगी। हमारे व्यूअर्स को भी ज़रा ये बताएं कि जो आप अपना काम कर रही हैं तो इसका मकसद क्या है?
जी।
आ, इसका मकसद यही है कि जो गरीब तबका लोग हैं, गरीब जो घराने की मसलन बच्चियाँ होती हैं, जहेज़ की वजह से आपको पता है कई बच्चियाँ ऐसी हैं, यकीन करो कि कई लोगों के, कई बच्चियों के हमारे पास फ़ोन आते हैं और उनकी डेट तय हो चुकी है, उनके घरों में कोई चीज़ ऐसी तैयारी नहीं होती कि जो चीज़ उनको माँ बाप दे सकें।
हम्म। हाँ बिल्कुल। मेरे ख्याल से जहेज़ जो है वो एक बहुत बड़ा मसला है आजकल के दौर में।
तो मसला है, लेकिन हम लोगों ने इसको देखो जहेज़ देना कह रहे हैं कि नहीं देना चाहिए और ये तो एक है, लेकिन एक चीज़ ज़रूरत है, हमारे माशरे ने इस चीज़ को ज़रूरत बनाया हुआ है जहेज़ का।
हम्म। हाँ।
अब ना दें तो उसके लिए भी मसला है, बच्चियों की शादियाँ अगर बग़ैर जहेज़ की हो जाती हैं तो आपको पता है कि उसके लिए सौ ताने सुनने को मिल रहे हैं। अभी परसों मैं एक वीडियो देख रही थी कि उसमें मियाँ और सास दोनों मिल के उसको लड़की को मारे जा रहे हैं, तो मोहल्ले का बंदा कोई वहाँ से माशरे की बुराई है, इसमें कोई वो सुन्नत नहीं है देना कि नहीं देनी ही देनी है।
जी। सबसे बड़ी बुराई है हमारे माशरे की है। जी। हम्म।
देखो ज़रूरत की चीज़ें कुछ हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
तो आपको नहीं लगता कि आपको मतलब इस तरह से लोगों को मोटिवेट करना चाहिए कि ये चीज़ होनी ही नहीं चाहिए?
होनी ही नहीं चाहिए। हमारी तो कोशिश ये है और काफ़ी सालों से ये कोशिश है, जहेज़ के जहेज़ ना देने पे भी हमने एक कंपेन चलाई थी, लेकिन यकीन करें कि वो बिल्कुल नाकाम रही है, इसलिए कि कई लोगों के घर इसी चीज़ में ये नहीं बन सकती और कई बच्चियाँ ऐसी होती हैं कि सर सफ़ेद हो जाते हैं, बैठी रहती हैं उनकी तो
हम्म। अच्छा। हम्म। जी बिल्कुल ऐसा ही होता है। और लोग इतने नैरो माइंड होते हैं कि छोटी छोटी चीज़ों पे ना मतलब घर में लड़ाई झगड़ा करते हैं, हालांकि ये चीज़ें बेमोल होती हैं।
बेमोल होती हैं। हालांकि इन चीज़ों के कोई मानी नहीं होता, ये सब नसीब की बात होती है, जिसको अल्लाह ने देना होता है उसको इतना दे देता है कि उसको हिसाब ही नहीं होता, और जिसको वो एक नसीब की बात होती है।
बिल्कुल। जी। हम्म।
लेकिन लोगों के जहन में ये चीज़ है कि नहीं, जो लड़की आएगी, जो बहू आएगी, वो जहेज़ लेके आएगी और अच्छे से अच्छा लाएगी, इसका ये होता है।
हाँ।
मैं परसों एक वीडियो देख रही थी, वीडियो में मैंने देख रही थी कि सा, सास और मियाँ मिल के उस लड़की को मारे जा रहे हैं कि तीन साल हो गए इन्होंने जब शादी की थी उस वक्त इन्होंने बोला था कि हम जहेज़ बाद में दे देंगे, अभी हमारे पास नहीं है, आप निकाह करके ले जाएं, तो इसको लेके आए, तीन साल हो गए इसको अब वापस भेजती हैं तो ये वापस आ जाती है।
हम्म। हम्म।
हम इसको कहते हैं कि जहेज़ लेके आएँ तो ये नहीं ला रही। अच्छा, मोहल्ले का एक लड़का वहाँ से गुजरते हुए उसको रोने की चीखने की आवाज़ें आने लगी, वो अंदर गया, उसने पूछा कि क्यों मार रहे हैं, उसने उसको बचत बचा करवाई कि भाई मार क्यों रहे हो, तो उन्होंने जहेज़ का मुतालबा किया कि भाई ये जहेज़ नहीं लेके आ रही तो इसको।
हम्म। हम्म। हाँ। अच्छा। हम्म।
अच्छा, ये चीज़ें देखने को जब मिलती हैं और बहुत सारे पहले भी ऐसे मसले मसाइल हमारे अपने ख़ानदानों में कई ऐसे मसले मसाइल गुजरे हैं और हम लोगों ने भी देखे हैं कि बच्चियों के लिए मसले ही है, अगर नहीं दिए जाता तो उसके लिए ज़्यादा ही प्रॉब्लम है।
हम्म। हम्म।
और उसका ये है कि उसी चीज़ को हमने सोचते हुए देखते हुए एक जहेज़ का सामान के हमने मसलन एक कंपनी बनाई और मदद के तौर पे ये चीज़ नहीं है कि हम जहेज़ समझ के उसको दे रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि देना भी ज़रूरी है।
हम्म। हाँ। अच्छा। सही।
माशरे में जब एक चीज़ का एक अलमिया बन चुका है तो उसमें यह है कि देना भी ज़रूरी है।
हम्म।
अच्छा, वो उसमें हमने सस्ता पैकेज के नाम से रखा हुआ है, एक लाख से हमारा पैकेज शुरू होता है, एक लाख में हमारा फर्नीचर भी होता है और इलेक्ट्रॉनिक का सामान भी होता है।
हम्म। महनाज़ साहब मुझे ये बताइए कि अगर कोई मतलब कांटेक्ट करना चाहे, किसी को मदद की ज़रूरत हो या कोई मतलब मदद चाहता हो या कोई करना चाहता हो, तो वो किस तरह से जो है वो अ, मतलब आप लोगों से रुजू करे, तो क्या प्रोसेस है उसका?
जी। जी जी। अच्छा मैम, ये है कि हमारे तो एक चैनल पे भी इसका एड चल रहा होता है, उसमें नंबर स्क्रीन पे आ रहे होते हैं, तो उस नंबर पे हमारे कॉल आती है।
हम्म। अच्छा।
तो जब कॉल आती है तो कई लोग ऐसे होते हैं वो उस चीज़ को समझ नहीं पाते, उस वीडियो को देख के समझ नहीं पाते, वो सोचते हैं कि मदद के तौर पे या कोई एनजीओ या कोई अदारा है जो ये मदद करते हैं ये शादी।
हम्म। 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 तो ये किस नाम से आती है?
तो ये बेटी वाला के नाम से, बेटी वाला के नाम से।
बेटी वाला के नाम से, अच्छा।
अच्छा, तो वो लोगों के ये होता है कि वो कई लोग मदद के लिए फ़ोन करते हैं कि हमारी मदद की जाए, उन्होंने सोचा कि कोई अदारा है या आ, कोई मदद करने वाले कोई एनजीओ है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं, ये हमारी कंपनी है और Business है।
हाँ हाँ। जी। हाँ। तो आप लोग जहेज़ में सिर्फ फर्नीचर ही अ, करते हैं या इसके अलावा भी दीगर अशियात होती है?
तो नहीं, हमारा जो पहला पैकेज है एक लाख वाला, उसमें फर्नीचर भी है, उसमें इलेक्ट्रॉनिक का सामान भी है। उसके बाद दूसरा पैकेज है दो लाख तीस वाला, उसमें तीन सौ अफराद का खाना भी है, बारात का खाना तीन सौ अफराद का खाना होता है, उसके बाद फर्नीचर होता है, इलेक्ट्रॉनिक का सारा सामान होता है।
अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म।
तो चौथा पैकेज, तीसरा पैकेज, चौथा पैकेज, पाँचवा, पांच पैकेज हमारे आते हैं, चार एक लाख से लेके चार लाख तक ये पैकेज हमारे बने हुए हैं।
हम्म। सही।
अब ये कि जब लोग, ये ज़रूरी नहीं कि वो अमीर लोग हम लोगों से राब्ता करके वो अपने बच्चियों के लिए या अपने घरों में काम करने वाली लोगों के लिए भी पैकेज जब लेते हैं तो वो लोग भी हमसे राब्ता करते हैं।
हम्म। बिल्कुल। मेरे ख्याल से जो लोअर तबका होता है उनको इन चीज़ों का सामना ज़्यादा करना पड़ता है।
तो तो ज़्यादा करना पड़ता है। अभी हमारे पास जो ज़्यादा जितने भी मसलन कराची के जो गरीब तबका इलाके हैं उनकी तरफ से हमारे पास जो है वो ज़्यादा ही इसका जो रिस्पॉन्स आ रहा है।
हम्म। हम्म।
तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है माशाअल्लाह, जो भी आता है जो लेके जाता है।
अच्छा।
और यकीन करूँ कि जिस वक्त लोगों की नज़रों में खुशी और बेटियों वालों को, बेटियों वालों की जब दुआएं होती हैं, <clears throat> आपको पता है कि आज के दौर के हिसाब से आप किराए लगा के रिक्शों में जगह जगह से एक चीज़ के लिए जाओ, दूसरी चीज़ के लिए जाओ, वो महंगाई कितनी है।
बिल्कुल। सबसे बड़ी दुआएं होती हैं। हम्म। हाँ।
उसके बाद ये है कि अगर आपको एक लाख में फ़र्नीचर भी एक जगह से मिल जाता है, सारा सामान एक जगह से मिल जाता है, तो वो लोग शुक्र अदा करते हैं कि भाई जो चीज़ उनको मार्केट में जाना आना, एक तो टाइम वेस्ट करना, उसके बाद किराए लगा के जाना, फिर मार्केट के हिसाब से उनकी जो रेट होते हैं वो लगाना।
हम्म।
एक लाख की चीज़ अगर मसलन उनको दो लाख में मार्केट से मिल रही है, वो अगर एक लाख में हमारे पास से मिलती है तो वो खुश हो जाते हैं इस चीज़ को देख के।
हम्म। तो आपको क्या लगता है कि लेने वालों की तादाद ज़्यादा है या देने वालों की तादाद ज़्यादा है?
तो लेने वालों की ज़्यादा है, लेने वालों की ज़्यादा, बहुत मजबूर लोग हैं, बहुत मजबूर लोग हैं।
अच्छा। हाँ बिल्कुल। तो जो देने वाले हैं मतलब माशाल्लाह से कुछ लोग बहुत अच्छे हैं।
यकीन करो कि देने वालों को भी अल्लाह पाक बहुत दे, देने वाले लोगों के लिए भी होता है, कॉल्स आती हैं जो अपने मासियों को या अपने किसी ख़ानदान में कोई ऐसा है जो नहीं है उसको अफोर्ड कर सकता है, उसकी हाँ उसकी हेल्प करने के लिए वो पैकेज हमारे से लेके उनको ख़रीद के देते हैं।
हाँ। हम्म। जो गरीब लोग होते कर नहीं सकते खुद। हम्म।
लेकिन ज़्यादातर तबका ऐसा है कि जो गरीब लोग हैं जो हमारे से राब्ता करते हैं और उस चीज़ को आके वो जब देखती हैं मुतमईन होती हैं, पहले हमारा डिस्प्ले किया हुआ वो सारा आके उसमें पहले विज़िट करते हैं, देखते हैं, मुतमईन हो जाती हैं, उसके बाद आके बुकिंग होती है हमारी पाँच हज़ार से दस हज़ार तक बुकिंग हो जाती है।
जी। हम्म। हम्म।
अच्छा ये है कि शादी से तीन महीने पहले बुकिंग करवानी होती है।
हम्म।
उसका ये कि तीन महीने पहले बुकिंग करवानी होती है, उस वक्त पाँच हज़ार से दस हज़ार से फॉर्म बन जाता है।
हम्म।
उनके पास भी एक फॉर्म होता है, एक फॉर्म हमारे पास होता है। उसके बाद जब शादी की डेट तय हो जाती है तो शादी की डेट तय होने से तकरीबन चार दिन पाँच दिन पहले वो हमें इन्फॉर्म कर देते हैं कि इस दिन हमारी जो है डिलीवरी देनी है अपने सामान की।
हम्म। अच्छा। हम्म।
तो जिस दिन उन्होंने सामान उठाना होता है बाकी पे वो उस दिन करते हैं सारी।
हम्म। हम्म।
जी, तो उससे पहले उनको कोई पैसे नहीं देने होते, बस उस वक्त जिस वक्त उन्होंने डिलीवरी की वो पैकेज का सारा सामान उठाएंगे उस वक्त वो पे करेंगे और सामान लेके जाएंगे।
हम्म।
और अल्लाह का शुक्र है, खुशी होती है ये चीज़ें देख के, बहुत अच्छा लगता है।
हम्म।
मेरे पिछली दफ़ा भी एक चैनल पे इंटरव्यू हुआ था तो मुझे इस चीज़ में काफ़ी खुशी भी महसूस होती है इन चीज़ों को जब देखती हूँ लोगों को, और लोगों की जब कॉल आती हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अभी कल भी अभी भी मेरे पास मैसेज मौजूद है कि पर कल शाम को हमारा एक खाना था शादी का, तो उस औरत ने यकीन करें कि फ़ोन करके इतना शुक्रिया अदा, तीन सौ अफराद का खाना था, साढ़े तीन सौ अफराद ने कहती है खाया है और उसके बाद हमें कोई इस और माशाअल्लाह सब ने तारीफ़ करके गए।
अच्छा। अच्छा।
और इस चीज़ की हमें भी खुशी होती है जब हमारे आप हो या कोई भी किसी के भी किसी के काम को भी अगर कोई सराहा जाए, कोई अच्छा काम किया जाए तो उस चीज़ की ये खुशी होती है कि
अच्छा। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म। मेरे ख्याल से कि लड़की की शादी के लिए सबसे बड़ा बोझ ही यही होता है, उसका जहेज।
सबसे बड़ा बोझ यही होता है, बिल्कुल यही चीज़ है एक माँ बाप के लिए तो सबसे कि आज सुबह भी एक बच्ची की कॉल आई तो वो अ, ये थे जो कश्तियाँ वश्तियाँ चलाने वाले जो उनको क्या कहते हैं, तो उन्होंने कॉल की हुई तो वो कह रही हैं कि मेरी बच्ची की शादी ग्यारह जून को है, तो मेरे पास अभी तक कोई चीज़ नहीं है।
हम्म। अच्छा।
मैंने देखा जब टीवी पे आपका इश्तेहार तो मैंने मुझे किसी ने बताया कि आप मदद करते हैं।
हम्म।
अब मदद करने का नाम तो है उसमें, लेकिन मदद ऐसी की जाती है कि उनको आधी कीमत में प्रोवाइड किया जाता है।
हम्म। हम्म।
कोई भी सामान है आप अगर मार्केट से लेंगे वो आपको आधी कीमत में हमारी कंपनी की तरफ से मिलेगा।
कभी ऐसा हुआ है कि एक साथ मतलब आपके पास तीन चार कॉल्स आई हों और मतलब उनको सबको जल्दी ही सारे सामान जो है वो मुहैया करने हो, तो आप लोग कर पाते हैं फिर ये?
तो अल्हम्दुलिल्लाह हो जाता है कोई, माशाल्लाह माशाल्लाह हमारे तीन ऑफिस हैं, एक कुरंगी पे, एक गुलिस्तान जौहर में, एक कुरंग इसमें गरीबाबाद में है।
अच्छा। हम्म।
तो अगर किसी को बहुत जल्दी भी चाहिए होता है, हमारे कई ऐसा कई दिन ऐसे भी आए अल्हम्दुलिल्लाह कि छः छः पाँच पाँच डिलीवरी एक साथ मारी हुई हैं तीनों ऑफिस में से, तो देते हैं, हो जाता है, अल्लाह का शुक्र है, कोई ऐसा मसले की बात नहीं है।
हम्म। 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 चलिए, ये तो बहुत अच्छी बात है और बहुत अच्छा लगा सुन के कि आप लोग इतने अच्छे इस पे काम करें।
जी जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश है कि बच्चियों वालों के लिए अल्लाह पाक सहूलतें
बिल्कुल। जी।
बिल्कुल।
बस अपनी तरफ से सहूलत जो दे सके बंदा वो करे।
हम्म।
इंसानियत सबसे बड़ी चीज़ होती है, इंसानियत का रिश्ता।
जी। बिल्कुल।
उसमें कमाई और जो भी चीज़ होती है वो आनी जानी चीज़ होती है, वो तो अल्लाह पाक दे देता है। रिज़्क़ जिसके नसीब में जितना हुआ वो अल्लाह ने देना होता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो चीज़ अगर किसी के लिए अगर आप कुछ करना चाहें और वो अच्छा साबित हो तो ये सबसे बड़ी खुशी की बात है।
बिल्कुल। हम्म। महनाज़ साहब, कभी ऐसा हुआ है कि अ, मतलब आपने अगर कोई चीज़ें अ, दी हो, फॉर एग्जांपल फर्नीचर वगैरह कुछ भी, तो जो सामने इन लॉज हैं ससुराल वाले, उनका लालच और बढ़ गया हो,
जी। तो नहीं, लाल लालच तो खैर नहीं बढ़ जाता, लेकिन कई लोगों के ये माइंड में होता है कि ये अगर और भी कर सकें तो करें।
कभी ऐसा हुआ? और भी कर सकते हैं। हाँ।
आ, ये चीज़ होती है। वो आके कई दफ़ा लड़कियां ये बात बोलती भी हैं कि हमारे ससुराल वाले ये कहते हैं कि इनको बोलो कि अपनी तरफ से अगर डिमांड बढ़ जाती है, उनकी मर्ज़ी है कि भाई अगर इतना कम पैसों में इतनी सारी चीज़ें मिल रही हैं तो अगर ये कोई और मदद कर सकते हैं तो ये करें।
हम्म। मतलब डिमांड्स बढ़ जाती हैं उनकी। हाँ। हाँ।
तो <clears throat> अपनी तरफ से कोशिश करते हैं कि जो हो सके, जितना हो सके अपनी तरफ से भी अल्हम्दुलिल्लाह करते हैं।
हम्म।
लेकिन ये है कि ये एक कंपनी है, एक वो नहीं है कि भाई एन जी ओ है ये फ्री में कोई दे रहा है।
हम्म।
कई दफ़ा कॉलें आती हैं कि फ्री में आप दे रहे हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारी कंपनी है और वो सस्ता पैकेज के नाम से हमने बच्चियों के लिए सामान रखा हुआ है।
हम्म। यहाँ पे मैं एक बात कहूंगी, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको हम सफ़ेद पोश लोगों का नाम देते हैं, ठीक है, वो कुछ मांगते नहीं हैं अपने मुंह से, और बहुत सारे इदारे ऐसे हैं जो इन लोगों को फाइंड आउट नहीं कर पाते हैं और ये अपने हक से महरूम रह जाते हैं, बल्कि वो लोग आगे ले जाते हैं जो मतलब बिल्कुल सेट होते हैं, वेल सेट होते हैं।
जी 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 रह जाते हैं, बिल्कुल
तो आप लोग इन लोगों को किस तरह से मतलब ढूंढते हैं और इनकी मदद करते हैं?
वेल सेट होते हैं बिल्कुल। अ, असल में बात ये होती है कि ये चीज़ें आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं कि जिन लोगों की किसी जगह पे अप्रोच होती है, कोई पहुंच होती है, वो लोग होते हुए भी लोग ले जाते हैं और सफ़ेद पोश लोग जो होते हैं वो अपनी इज़्ज़त देखते हैं।
हम्म। जी।
तो मैं ये सोच रही हूँ कि कोशिश हमारी ये होती है कि उस हद तक जाके उस निज़ाम को देखें कि कोई किस इस चीज़ का वाकई में मुस्तहिक है कि नहीं है।
जी। हम्म। जी बिल्कुल ऐसे ही। हम्म।
तो कोशिश करके उस चीज़ को हम क्लियर करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इस चीज़ का।
हाँ।
और हमारे हमारे पास जो कंपनी की तरफ से जो सामान है वो हमने ये नहीं कि सिर्फ गरीबों के लिए रखा हुआ, अमीरों के लिए नहीं है।
हम्म।
कोई भी अच्छे से अच्छा सामान भी उसमें अफोर्ड करना चाहे तो वो वहाँ से ले सकता है और लेके अगर वो अपने गरीब किसी को डोनेट करना चाहता है दे सकते दे सकता है।
अच्छा। हम्म। मतलब खुद अगर खरीद के गरीब को देना चाहे तो वो कर सकता है।
जी बिल्कुल दे सकता है, ये चीज़ होती है।
महनाज़ साहिबा यहीं से कंटिन्यू करेंगे, ब्रेक का वक्त हो गया।
चलें।
नाज़रीन ब्रेक का टाइम हो गया, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन, तो चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। महनाज़ साहिबा, मैं अपने सवाल यहाँ पे जो है वो चेंज करूँगी और आपसे सवाल पूछूँगी कि हमारे माशरे में जो तलाक की शरह है वो क्यों बढ़ती जा रही है, उसकी मतलब क्या वजह है?
तलाक का जो लफ्ज़ आपने लिया है इसका तो वाकई सुन के तो अच्छा नहीं लगता, ये बिल्कुल फीलिंग अच्छी नहीं आती।
हम्म। हम्म, जी। हम्म।
और लेकिन इसका एक अलमिया ये बन चुका है कि लड़कियों के लड़कों के आजकल जो बर्दाश्त है वो कम हो चुकी है।
हम्म।
पहले ज़मानों में आपको पता है कि बिल्कुल गरीब लड़के के साथ लड़की की शादी कर दी जाती थी, वो कई चीज़ों में ऐसे सर्वाइव करती थी, कई चीज़ों में मुश्किलातों में तकलीफ़ों में उसने अपने, और उसका ये था कि शुरू से ये कहा जाता था कि ये आपका वो घर है और उस घर से मर के निकलना, तो ये लड़कियों के लिए वो एक बात बन जाती थी और माँ बाप की भी इज़्ज़त को भी देखा जाता था और अपना भी उन्होंने एक ज़िंदगी बसर करनी थी, तो वो सारे सर्वाइव करती थी जितनी भी मुश्किल होती थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन आजकल के वक्त और आजकल के दौर के हिसाब से ये मोबाइलों ने ये लड़कियों के लड़कों के ऐसे दिमाग ख़राब करके रख दिए हुए हैं कि वो अच्छा से अच्छा करने की, किसी अपने पास कुछ है नहीं है, दूसरे को देखने की कोशिश है कि उसके पास अच्छा है उसके पास अच्छा है, वो ऐसे करते करते अपना दिमाग ख़राब हो जाता है और बर्दाश्त क़ुव्वत बर्दाश्त ख़त्म हो जाती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ज़रा सी बात में आज ज़रा ज़रा सी बात में यकीन करो मेरे चार पाँच आठ साल में बीच में रिश्ते करवाने का भी हमारा था, रिश्ते भी हमने करवाए, मेरे साथ एक दो आंटियाँ भी थी, हमने रिश्ते भी करवाए थे।
अच्छा। हम्म।
लेकिन उसमें मैंने यकीन करके कितनी दफ़ा ऐसा देखा कि एक महीने के बाद तलाक लड़की की हो जाती है और इतना अफसोस होता है कि नया सामान नया जहेज़ उसका रखा हुआ वो माँ बाप के घर वापस आ जाता है, उसमें यही कि बर्दाश्त ख़त्म हो चुकी है।
हम्म। हम्म।
लड़का है तो वो बर्दाश्त नहीं करता, लड़की है तो वो बर्दाश्त नहीं करते, ज़रा ज़रा सी बात से नोक टोक हुई और वो तलाक तक नौबत आ पहुँचती है।
हम्म।
और पहले ज़मानों में ये होता था कि कितना कितनी सर्वाइव करनी पड़ती थी, कितनी कितनी मुश्किल गरीब लोगों से शादियाँ की जाती थी और लड़कियाँ वो अपने माँ बाप की इज़्ज़त को लेके बैठ जाती थी।
हम्म।
कितनी मुश्किलें तकलीफ़ें देखने के बावजूद भी उन्होंने अपना घर बसाना होता था।
लेकिन कई जगहों पे ऐसा भी होता है कि अगर अ, हम मोबाइल की बात ना करें तो कुछ लोगों के घर का माहौल ऐसा होता है कि या तो लड़की मतलब बहुत बर्दाश्त करने के बाद एडजस्ट नहीं कर पाती है
कुछ घरों में जी असल में ये
और फिर उसके घर वाले उसको बोलते हैं कि अ, मतलब पुराने ज़माने की भी बात थी कि भाई आप तुम्हारा जनाजा ही घर से निकलेगा।
जनाज़ा ही घर से निकलेगा, लेकिन वो एक एक माहौल उस वक्त बन जाता था और वो लड़कियां बर्दाश्त करती भी थी इस चीज़ों को।
हम्म।
आज अगर ये चीज़ आप करते भी हैं ना, दूसरा ये कि जॉइंट फैमिलियों का जो सिस्टम होता है ना, जॉइंट फैमिलियों में कोई भी इशू थोड़ा सा होता है तो वो इशू ज़्यादा बन जाते हैं, बड़ा बन जाते हैं।
हम्म। क्योंकि हर चीज़ के कुछ नुकसानात हैं तो कुछ फ़ायदे भी हैं।
उसमें कुछ फ़ायदे भी हैं।
हाँ।
देखो जॉइंट फैमिली के फ़ायदे भी बहुत सारे होते हैं, बंदा सेफ्टी में भी होता है, बंदा बहुत सारी चीज़ों में बचत में भी होता है, सुकून में भी होता है।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन कुछ चीज़ें जॉइंट फैमिली में ऐसी भी होती हैं जिन चीज़ों को सर्वाइव करना मुश्किल हो जाता है। और ख़ास तौर पे लड़कियों के लिए, बाज़ लड़कियों के ऐसा होता है कि घर में अपने घर में एक और माहौल होता है, सबसे पहली बात मैंने ये कहनी है कि जो लड़की बाहर से आई होती है, एक आने वाले के कसूर एक बंदी का वो दस बंदों को अपनी तरफ नहीं मोड़ सकती।
हम्म। हम्म।
आगे जो दस बंदे बैठे होते हैं वो एक बंदी को अपनी तरफ मोड़ सकते हैं, उसको अपने माहौल में, अपने एक जो घर का एक माहौल है उस माहौल में वो एडजस्ट कर सकते हैं।
हम्म।
लेकिन वो शुरू में आने साथ ही वो सारा बर्डन, वो सारी चीज़ें, वो एक बहू की हैसियत से उसको समझा जाता है, अगर बेटी की हैसियत समझा जाए तो मेरे ख्याल में ये सारी चीज़ें नौबत आई ना।
हाँ।
उसके बाद ये कि वो जब बहू की हैसियत से समझा जाता है तो वो सारी चीज़ें क्रिएट होती जाती हैं और वो लोगों के लड़की के लिए मुश्किल बनती जाती हैं।
हम्म।
वो उसको अगर थोड़ा सा टाइम दिया जाए लड़की को, साल दो साल का टाइम अगर अपने माहौल में, अपनी फैमिली में उसको एडजस्ट किया जाए तो शायद ये चीज़ें, ये तलाक तक नौबत ना पहुँचे।
हाँ। हम्म।
लेकिन मैं कहती हूँ कि आजकल के दौर में ज़्यादातर ज़्यादातर आप कोर्ट में चले जाएं, यकीन करें कि सुबह से शाम तक कई लाइनें ऐसी बच्चे लेके औरतें खड़ी होती हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
कोई बाप बच्चों को मिलने के लिए आए होते हैं, कोई माँ बच्चों को मिलने के लिए आई होती हैं, उनके कोर्ट केस चल रहे होते हैं और उनकी तलाक़ें।
अच्छा। हम्म।
आजकल बस ये अलमिया बना हुआ है और अल्लाह पाक सबको इससे बचा के रखे।
तो ये बात किस हद तक सही है? मतलब अक्सर से रिश्ता देखने के लिए जाते हैं तो लोग ये कहते हैं कि लड़की हो या लड़का हो तो उससे पहले उसकी माँ को देखो, क्योंकि अ, माँ की, बाप की तो खैर होती है, लेकिन माँ की जो परछाई होती है, क्योंकि परवरिश करने वाली माँ होती है, तो वो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा असरअंदाज होती है।
बिल्कुल। हम्म। माँ होती है, बिल्कुल।
तो ये हाँ।
असरअंदाज होते हैं। आजकल का ये जो रिश्ता देखने के लिए जो एक सिस्टम होता है कि पहले तो यही था कि कोई किसी की दौलत को नहीं देखा जाता है, किसी की उसमें नहीं देखा जाता था। लेकिन आज के दौर के हिसाब से मेरे ख्याल में ख़ानदानी सिस्टम को, पहले तो ख़ानदान को देखते थे कि वो उसका ख़ानदान अच्छा है, वो अच्छे ख़ानदान की होगी तो उसके इसका एक अच्छा लिंक बना रहेगा, अच्छा वहाँ से रिश्ता करना चाहिए।
हम्म।
लेकिन आज के मैं यकीन करूँ कि कई दफ़ा लोगों की ये चीज़ें सोचना, सोच ऐसी लोगों की बदल गई हुई है कि वो पहले सबसे बड़ा घर देखेंगे, फिर उस घर के अंदर के मामलात देखेंगे कि यहाँ से ही अच्छा खासा माल मिल सकता है, तब भी उस बच्ची का रिश्ता किया जाता।
हम्म। हाँ।
उसके बाद ये कि अच्छी सी अच्छी बच्चियाँ, यकीन कर गरीब तबके में तो इस वक्त बच्चियों के लिए इतना बड़ा मुश्किल एक मामलात बन चुके हैं कि इतनी खूबसूरत बच्चियाँ, इतनी अच्छियाँ बच्चियाँ जिनको देख के मेरे तो कभी कभी मैं, मेरी अपनी भी माशाल्लाह तीन बेटी हैं, तो मुझे बड़ा अफसोस होता है बच्चियों के जब उनके चेहरे पे एक मायूसी होती है कि जब कुछ रिश्ते वाला आता है कि क्या पता अब ये क्या फ़ैसला करके जाएगा, क्या पता ये क्या बोलेगा हमारे बारे में।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो अच्छी से अच्छी गरीब इलाकों में भी जो होती हैं वो अच्छी बच्चियाँ होती हैं, पढ़ी लिखी भी होती हैं, सुलझी भी होती हैं, शक्ल सूरत की भी अच्छी होती हैं, लेकिन उनकी गरीबी की वजह से उन बच्चियों के रिश्ते नहीं होते और वो कई केस ऐसे बन जाते हैं कि वो नफ्सियात की तरफ से नफ्सियाती हो जाती हैं, वो पढ़ी लिखी होती हैं बच्चियाँ।
हम्म। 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 हाँ।
कई डॉक्टर, कई हमारा ये सारा विलेज से मेरा तल्लुक है माशाल्लाह, क्लिफ्टन पे भी है, गीजरी पे भी है, छः ओल्ड होम है यहाँ पे सारा विलेज में।
अच्छा।
अच्छा, सारा विलेज में ये है कि ये ज़रूरी नहीं कि ओल्ड होम के नाम से तो सिर्फ बूढ़े ही लोग आते हैं, वहाँ जवान लोग भी आते हैं, जवान यंग लड़के भी देखे मैंने वहाँ पे, जवान लड़कियाँ और कई लड़कियाँ ऐसी पढ़ी लिखी माशाल्लाह डॉक्टर इंजीनियर, उनका यही कि रिश्तों की वजह से वो जब रिश्ते आते रहते हैं या कुछ मजबूरी की वजह से या कुछ ऐसे जिस वजह से रिश्ते नहीं होते तो उनको मेंटली डिस्टर्ब हो जाती हैं, तो फिर वो घर में उनका नफ्सियाती ऐसा मसला बन जाता है कि घर में रखना फैमिली के लिए वो सब फिर डिस्टर्ब होते हैं, उनके लिए मुश्किल हो जाता है, वो जाके सारा विलेज में ओल्ड होम में छोड़ देते हैं।
हम्म। हम्म। तो ये बात भी कहते हैं ना कि अ, अगर आप रिश्ता तलाश कर रहे हैं या लड़की का देख रहे हैं लड़के का, तो अपनी तरह के लोगों में देखें। अगर मिडिल क्लास है तो वो मिडिल क्लास में देखें, अगर वो हाई क्लास है तो हाई क्लास में देखें, क्योंकि अगर फिर रिश्ता बैलेंस में नहीं होता है ना तो फिर ये मामला आगे ख़राब हो जाते हैं जाके।
मिडिल क्लास में देखें, ये मामलात चलते रहते हैं। असल में बैलेंस का ये है कि आजकल की लड़कियों के जो बहुत सारे चीज़ों को जो देखा जाता है, लड़कियां आगे से आगे बढ़ने की कोशिश करती हैं, अपने घर के माहौल को, अपने घर की जो एक जितनी बंदे की एक ज़ाहिर बात है वो माँ बाप जो जितना कर सकते हैं, लेकिन दिमाग शाना बशाना चलती हैं, वो एक से एक देखती हैं, एक से एक बढ़ने की कोशिश करती हैं।
हम्म। जी। जी। लेकिन मेरे ख्याल से माशाल्लाह से आजकल की लड़कियां शाना बशाना चलती हैं। हम्म।
एक सोचती है कि अगर मैं मिडिल क्लास हूँ तो अगर मुझे कोई हाई रिश्ता मिल जाता है तो मैं वहाँ कर लूँ, लेकिन उसके लिए मसाइल बढ़ जाते हैं, वो आगे जाके मसाइल बन जाते हैं, वो सर्वाइव नहीं कर सकती वो बच्ची, क्योंकि उन लोगों की तरफ से उसको वो वाला रिस्पॉन्स, वो वाली इज़्ज़त नहीं मिलती जो एक अपने बराबर के लोगों में होती है, वो वाली वो वाली इज़्ज़त नहीं मिल सकती।
हम्म। हाँ। अच्छा। हम्म।
तो इसलिए बहुत सारे मसाइल, बहुत सारी तलाक के जो मसाइल होते हैं इस वजह से भी होते हैं कि जो आपस में बराबर का रिश्ता नहीं होता, तो उसमें तानाबाजी तानाजदी जब होती है और लड़की जब डिप्रेशन में आती है, वो फिर मियाँ बीवी की लड़ाई है, फिर अलहदगी है, कहीं बच्चे डिस्टर्ब हो जाते हैं, कहीं फैमिली डिस्टर्ब हो जाती है इसमें।
अच्छा। हम्म। हम्म। बिल्कुल ऐसे। हम्म। हम्म। मैना साहब मुझे ये बताइए कि अक्सर मियाँ बीवी में रिलेशन बहुत अच्छा, बहुत खूबसूरत उनका रिलेशन होता है, तो सामने वाले को बर्दाश्त नहीं होता है, तो फिर उनके मामलात जो हैं वो सामने वाले ख़राब करते हैं।
जी। हम्म।
तो इस सिलसिले में क्या कहेंगी कि मतलब मियाँ बीवी को क्या करना चाहिए, या अक्सर उनको पता नहीं लगता और सामने वाला मामला ख़राब कर चुका होता है?
जी बिल्कुल कर चुका होता है। असल में सना मैं एक बात ये बोलूँ कि अगर मैं आज सुबह भी एक पोस्ट पढ़ रही थी कि अगर मियाँ बीवी के आपस में अंडरस्टैंडिंग है, उन्होंने ये कोई बोल दे कि फलाना आया और उसने उसका घर ख़राब कर दिया, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता।
हम्म।
अगर मियाँ बीवी में अंडरस्टैंडिंग है, वो आपस में अपनी अज़वाजी ज़िंदगी को अच्छा रख सकते हैं, तो किसी दूसरे को कभी भी इस चीज़ का मौका ही ना दें कि वो दूसरा कोई आके आपकी ज़िंदगी में इंटरफेयर करे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
देखिए मियाँ बीवी में नाराज़गियाँ भी होती हैं, नाचाकियाँ भी हो जाती हैं।
ऐसा ही है।
कोई मियाँ बीवी ऐसी खुश नहीं होते कि वो चौबीस घंटे बैठ के हंस रहे हैं या खुश हैं।
हम्म।
उसके घर के डिस्कस भी होते हैं, उसके बच्चों के डिस्कस भी होते हैं, उसकी फैमिली की डिस्कस भी होते हैं, उसके वालिदैन की तरफ से भी प्रेशराइज होता है।
हम्म।
लेकिन अगर मियाँ बीवी की अंडरस्टैंडिंग अच्छी है तो मेरे ख्याल में किसी दूसरे को आ, ऐसा नहीं हो सकता कि वो किसी दूसरे कोई दूसरा आकर घर ख़राब करे।
हम्म।
जब तक औरत की खुद इसमें गलती ना हो या बंदे की खुद गलती ना हो, तो मेरे ख्याल में दूसरे किसी को मौका नहीं मिल सकता और मौका देना भी नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म।
अगर आपके खिलाफ आपके कोई दरमियान में कोई इख्तलाफ है, आप अपने रूम में अपनी चार दीवारी के अंदर पहले आपस में सॉल्व करें। अगर आपस में सॉल्व होने का कुछ थोड़ा सा कुरान में भी है, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी यही है कि मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास है।
हम्म, बिल्कुल। मतलब कुरान में भी एक लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कि मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास है। जी।
पहले हम आप आपस में एक दूसरे की जो भी मामलात हैं उसको सॉल्व करें।
हाँ।
अगर आप दोनों में से नहीं मामलात बन सकते, आप अपने बड़ों तक लेके जा सकते हैं। बड़े घर के जो भी होते हैं, वो चाहे ससुराल की तरफ हैं, चाहे माँ बाप की तरफ से हैं, वो बड़े जो लोग होते हैं उनकी ज़िंदगी इतनी गुजर चुकी होती है, जितनी आपकी उम्र होती है इतनी उन लोगों का तजर्बा होता है।
हम्म। हम्म।
वो लोग इस चीज़ को बेहतर समझ सकते हैं, बेहतर जान सकते हैं कि भाई इस ज़िंदगी का अगर नई शादीशुदा नया जोड़ा है तो उनको आपस में एक दूसरे को अंडरस्टैंड करने में टाइम लगता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो अगर नहीं समझ सकते, उनको किसी बात की समझ नहीं आती, वो अपने वालिदैन तक ये बात लेके जा सकते हैं। हो सकता है वालिदैन इसका बेहतर फैसला कर सकें, बेहतर सलूशन कोई निकाल सकें, तो इस चीज़ से ये है कि घर बच सकते हैं।
सही। हम्म। हम्म।
तो ये होता है कि बाज़ लोगों का ये होता है मियाँ बीवी की अंडरस्टैंडिंग खुद अगर नहीं होती, वो दूसरों पे इल्ज़ाम दिया जाता है कि वो फलाने ने आके घर ख़राब कर दिया, वो दूसरे ने कर दिया, तीसरे ने कर दिया। ऐसा कुछ भी नहीं होता। अगर मियाँ बीवी अंडरस्टैंडिंग करें और अपने पाँव मजबूत रखें, अपने आप को मजबूत रखें, अपने एक मामलात को, अपनी अज़वाजी ज़िंदगी, अपना सिस्टम को अच्छा रखें, तो मेरे ख्याल में कोई भी किसी का घर नहीं ख़राब करता।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो
बट कुछ जगह पर ऐसा भी होता है कि ख़ास करके मैं एक लड़के की बात करूँ जो अक्सर लड़कियाँ कहती हैं कि मम्मी डैडी वाला है, तो वो कुछ लड़के होते हैं जो हर बात जो है वो बीवी की हो या उसके घर वालों से रिलेटेड हो तो वो अपनी माँ बाप को बताते हैं, तो इससे ही मामला ख़राब होते हैं कभी कभी।
जी जी। हाँ, ये बीच में है, ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है कि बाज़ लड़कों को असल में शुरू से के आदत होती है, उनकी आदत होती है कि माँ के साथ अगर वो ज़्यादा अटैच हैं तो वो हर बात माँ माँ से शेयर करने।
हम्म। मतलब उनकी आदत होती है। हाँ। जी। हाँ।
अब ज़ाहिर बात है माँ है, अगर वो बीवी के बैठ के पाँव दबा रहा है तो वो आके अपनी माँ को बोलेगा कि मैंने उसके पाँव दबाए, तो वो माँ का दिल है ना, वो देखो अगर वो ठीक है बहू की दुश्मनी में या बहू की ज़िद में नहीं बोलेगी कि तूने क्यों दबाई, लेकिन ना करके भी माँ है उसको इस चीज़ का ज़रूर बुरा लगेगा कि भाई मेरे बेटे ने उसके पाँव क्यों दबाए।
हम्म। हाँ। हाँ।
ये चीज़ें होती हैं। और बाज़ लड़के मम्मी डैडी होने के हैसियत से ये चीज़ बिल्कुल होती है कि कई चीज़ें शेयर की जाती हैं, जो शेयर की जाती हैं वो चीज़ें ये होती है कि वो घर में एक माहौल बन जाता है और इन चीज़ों का बहुत सारे मसले मसाइल पैदा हो जाते हैं।
हम्म।
जो मियाँ बीवी का एक अल्लाह ताला ने पर्दा रखा हुआ है, मियाँ बीवी का पर्दा, मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास है, वो अगर एक दूसरे के पर्दे में कोई भी बात है वो एक दूसरे का पर्दा रखेंगे तो अल्लाह भी उनका पर्दा रखेगा।
हम्म। हाँ। बिल्कुल। हम्म।
दूसरा ये कि अपने अपना माहौल, अपना एक वक्त, अपनी कोई भी बात किसी दूसरे तक अगर आप पहुँचाएंगे नहीं तो शायद मेरे ख्याल में किसी को वो नहीं है, इशू नहीं बन सकता।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आ, कोशिश करनी चाहिए लड़कों को भी, जो लड़के इस तरह की आदत हो तो उनको भी कोशिश करनी चाहिए कि अल्लाह पाक उनको हिदायत दे, अपनी अज़वाजी ज़िंदगी, अपनी वाइफ, अपने घर का, माँ बाप की भी इज़्ज़त करें, लेकिन अपनी बीवी का, अपने बच्चों का, इन चीज़ों का ख्याल रखें।
बिल्कुल। हम्म। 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 बिल्कुल। महिला साहब मुझे ये बताइए कि अ, घर का जो इन्वायरमेंट होता है, ज़ाहिर सी बात है अगर कुछ लोग ज्वाइन रहते हैं, लेकिन अगर सेपरेशन में है, मतलब सेपरेशन का मतलब ये है कि ज्वाइंट फैमिली सिस्टम नहीं है, मियाँ बीवी बच्चे साथ में रह रहे हैं, तो एक बच्चों पे अच्छा असर डालने के लिए मियाँ बीवी का रिश्ता कैसा होना चाहिए?
जी। मेरे ख़्याल में मियाँ बीवी का रिश्ता जो है ना, वो अपनी ज़िंदगी तो बंदे की शादी होने के बाद अपनी ज़िंदगी जो होती है वो ख़त्म हो चुकी होती है।
हम्म बिल्कुल।
वो अगर अल्लाह ताला ने औलाद दी हुई है ना, तो ये मर्द के लिए भी होती है।
और ये बात सिर्फ औरत के लिए नहीं है, मर्द पे भी लागू होती है।
ये सिर्फ़ औरत के लिए नहीं होता कि औरत ही कुर्बानी देती जाए और मर्द का कोई नहीं है, फ़र्ज़ नहीं है।
हाँ।
ये औरत के लिए भी मर्द के लिए भी बराबर के हकूक़ होते हैं।
हम्म।
उसके लिए ये होता है कि अगर वालिदैन की आपस में नाराज़गी या अंडरस्टैंडिंग नहीं है, लड़ाई है, झगड़ा, उसमें सबसे ज़्यादा जो है पूरा ख़ानदान अपने अपने घरों में खुश होता है, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता किसी का, उसमें सिर्फ आपकी औलाद पिस जाती है।
हम्म।
बच्चे डिस्टर्ब हो जाते हैं, बच्चे परेशान हो जाते हैं, बच्चों को वो अल्लाह सब कुछ होने के बावजूद भी बच्चों में वो कॉन्फिडेंट नहीं रहता है, उनकी पर्सनैलिटी ख़राब हो जाती है।
हम्म। उनकी पर्सनैलिटी खराब हो जाती है।
उन पे वो एक असरात, अगर वालिदैन की लड़ाई आपस में हो रही है और बच्चे सामने अगर इस चीज़ को देख रहे हैं तो बच्चों का आपस का माहौल भी, बहन भाइयों का माहौल भी सही नहीं रहेगा।
हम्म।
ज़ाहिर बात है जो चीज़ें वो देखी जाएंगी वो वही करेंगे और आगे जाके भी वो कहते होते हैं कि बेटे की तरबियत अच्छी करो तो ताकि दूसरी की आने वाली की ज़िंदगी ना ख़राब हो।
हाँ। हाँ।
जब वालिदैन के आपस में अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी, उनकी लड़ाई झगड़े देखे होंगे, वो बेटे की शादी होगी, वो कल अपनी बीवी से भी वही करेगा। ये होता है कि ये एक कड़ी और ये एक रस्सी चलने वाली बात होती है ख़ानदानी।
बिल्कुल। मतलब माँ बाप को बच्चों के लिए आइडियल पर्सनैलिटी होना चाहिए।
तो आइडियल पर्सनालिटी होनी चाहिए। बेटे को ख़ास तौर पे बाप जो होता है वो बेटे के लिए आइडियल होता है और बेटी जो होती है वो अपनी माँ के नक्शे कदम पे होती है और बेटी की जो आइडियल होती है वो उसकी माँ होती है।
हम्म हम्म, बिल्कुल।
वो अपनी माँ को देख के उसका माहौल, उसका जो चीज़ उसने अपनी माँ की बर्दाश्त, अपने सिस्टम को ज़िंदगी में जो देखा होगा, वो आगे जाके अपने घरों में भी इसी तरह वो माहौल बना सकती हैं।
हम्म।
और बेटे के भी ख़ास तौर पे लड़के के लिए भी ये ज़रूरी है कि वो अपने घर का माहौल ऐसा रखें कि उसमें डिस्टर्ब अपने बच्चे ना हो, बेटे ना हो।
हम्म।
कल बेटे बेटे ज़ाहिर बता बेटी दूसरी किसी की बेटी को लेके आएंगे तो वो जब अपने बाप को देखेंगे गाली गलौज करता हुआ, उसकी लैंग्वेज ख़राब है, उसको किसी न किसी बात में तो हाथ उठाते हैं।
हम्म। जी। हम्म। और कुछ जगहों पे तो हाथ उठाते हैं बच्चों के सामने।
कई जगहों पे मेरे मैंने खुद मेरे अपने एक जानने में एक फैमिली है कि यकीन करें कि कई दफ़ा उनका मैं इतने हाथ उठाते हुए इतना मार पिटाई मियाँ बीवी की देखी है कि खून आलूदा हो जाते थे वो आपस में मियाँ बीवी जब उन, उनकी आपस में होती थी लड़ाई।
जी। हाँ। हाँ। अच्छा।
तो इन चीज़ों को देख के ये बच्चों का माहौल बिल्कुल ख़राब हो जाता है।
बिल्कुल।
बच्चों का वो वाला घरेलू, वो वाली एक सुकून, वो ज़िंदगी का माहौल ख़त्म हो जाता है। इसलिए कोशिश ये करनी चाहिए दोनों मियाँ बीवी को कि अपने में जो भी बात हो उसमें कोशिश करें कि आपस में सॉल्व कर लें, उसको बच्चों तक ना जाने दें, बच्चों का माहौल ना ख़राब करें और बच्चों की पर्सनैलिटी ना ख़राब करें।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ये चीज़ होती।
अच्छा, यहाँ पे बात हो गई अ, मियाँ बीवी के ताल्लुकात की।
जी।
अब हम अगर अ, थोड़ा सा आगे अपनी बात को लेके बढ़ते हैं कि हमारी मतलब अगर ज़िंदगी एक सफ़र है, क्योंकि मेरे प्रोग्राम का नाम भी ज़िंदगी एक सफ़र है, तो उस ज़िंदगी के सफ़र में ख़ानदान की कितनी अहमियत होती है?
जी। जी जी। हाँ, ज़िंदगी एक सफ़र है, जी मैंने देखा था।
एक ख़ानदान का क्या मतलब रोल मॉडल क्या होता है ख़ानदान का?
बिल्कुल बिल्कुल, ये होता है कि ख़ानदान के बग़ैर भी कोई बंदे का वो एक सिस्टम नहीं बन सकता। आपके पास अगर आपके बच्चे हैं, आप अपने बच्चे को किसी भी अपने ख़ानदान में माशाअल्लाह अगर आपके ख़ानदान में कोई अच्छे वेल एडजस्ट हैं, आप उनकी मिसाल दे सकते हैं।
हम्म।
अगर आपके ख़ानदान में आपके आपके बच्चे का मामा, चाचा, ताया कोई भी अगर वो किसी अच्छी पोस्ट पे है, किसी अच्छे मकाम पे है, आप अपने बच्चों को उसकी मिसाल दे के उसकी ज़िंदगी को उस राह पे लगा सकते हैं।
हम्म।
उसको ये बता सकते हैं कि देखें आपके चाचा ने या आपके मामा ने कितना मुश्किल दौर, मुश्किल वक्त देखने के बाद वो इस मुकाम पे पहुँचे, तो आप ये ये इस तरीके से चलेंगे, इस रास्ते से चलेंगे तो आपको ये मुकाम मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये होता है कि मॉडल रोल होते हैं, चाचा होते हैं, मामा होते हैं, ख़ानदान का काफ़ी रोल होता है इसमें बच्चों की परवरिश में।
हाँ। ऐसा कुछ जगहों पे औरतें हैं, मतलब लेडीज़ की अगर बात करूँ तो मतलब मेजॉरिटीज़ ऐसे लोग हैं कि वो अगर मतलब ददियाल से बोलते ससुराल वालों के जो रिश्ते होंगे उनमें बहुत ज़्यादा ऐब निकलते हैं और अपने मैके वालों की अच्छाइयाँ करते हैं, तो इससे भी बच्चे की पर्सनैलिटी बहुत ख़राब होती है।
हम्म। इससे भी बच्चे की पर्सनैलिटी ख़राब होती है। असल में बीच में कई माएँ का ऐसा एक वो माहौल बना होता है घरों में कि उसको लड़की है तो उसको फूफी का ताना दिया जाएगा, तू बिल्कुल अपनी फूफी पे है, तेरी आते तो अपनी फूफी पे है।
हम्म। हाँ बिल्कुल। हाँ ऐसे ही होता है। हम्म।
लड़का है तो उसको चाचा का अपने नानियाल की तरफ बचा के रखेंगे, चाचा का उसका ताना दिया जाएगा, तू बिल्कुल अपने चाचा पे, इसकी शक्ल तो बिल्कुल अपने चाचा पे, इसकी आदतें तो बिल्कुल अपने चाचा पे।
हम्म। हाँ। हम्म। हाँ।
ये चीज़ें भी होती हैं जो बच्चों को ख़राब करने वाली होती हैं, बच्चों को अपने रिश्तों से अलग करने वाली बात होती है।
बिल्कुल।
कई कई बच्चियाँ या बच्चे ऐसे होते हैं जिनको अपने अपने आप को अच्छा लगता है, उनको दूसरे की मिसाल देनी अच्छी नहीं लगती कि भाई वो एक दफ़ा वो ताना सुनेंगे, दूसरी दफ़ा सुनेंगे, तीसरी दफ़ा हो सकता है वो आदत अगर उनमें नहीं भी वो आदत ज़रूर अपनाएंगे।
हम्म। और मेरे ख्याल से लोगों को ये बात समझनी चाहिए कि आप अपने बच्चे की जो पर्सनालिटी को खुद डिस्ट्रॉय कर रहे हैं।
तो बिल्कुल बिल्कुल यही चीज़ होती है, ये पर्सनैलिटी ख़राब करने वाली बात होती है कि किसी दूसरे का ताना देंगे।
हाँ।
देखिए हर इंसान को अल्लाह पाक ने एक इंसान की एक उंगली, एक नाखून भी जो है वो दूसरे इंसान से मुख्तलिफ बनाया हुआ है।
बिल्कुल ऐसे ही है।
वो ये अगर आप फिंगरप्रिंट से आप इसका अंदाज़ा लगा लें कि एक फिंगरप्रिंट अगर किसी का तो वो दूसरे दुनिया में किसी एक इंसान का भी नहीं हो सकता।
हम्म।
फिर वो कैसे हो सकता है कि नहीं ये फूफी के पे गई है तो इसकी फूफी की आते तो फूफी भी हैं, इसका चाचे पे गई है तो ये चाचे की आते हैं, ये चाचे के नहीं। हर इंसान की अपनी पर्सनैलिटी होती है, अपनी आदतें होती हैं और आदतें बनाने वाला घर का माहौल होता है।
हम्म। हम्म।
उसमें ख़राब अगर बनाओगे, उसको ताना ज़नी करोगे, फूफी का दोगे, चाचे का दोगे, मामे का दोगे तो वो ख़राब करने वाला होता है। उसको उस बंदों की आइडियल एक सिस्टम बनाओ, उसको बताओ, हाँ उनको ये बताओ, उनकी काउंसलर ऐसी करो, काउंसलिंग ऐसी करो, उनको बताओ कि आपके चाचा ने अपने माहौल कैसा रखा हुआ, उनके घर का माहौल देखो, उनके बच्चों का माहौल देखो, वो कितने अच्छे रह रहे हैं, आप इस तरह रहो।
हम्म। प्रिंसिपल ही बनाते लोग। हम्म।
उसकी एक मिसाल देने के बजाय बाज़ लोग तानाज़नी शुरू कर देते हैं।
हाँ।
उसमें ये होता है कि बच्चों में नफ़रत और बच्चों में जो होते बद बदएतमादी पैदा हो जाती है, वो हो जाते हैं, वो उनको वो वाला ही अपने आप को जो उनकी सलाहियतें होती हैं वो भी ख़त्म हो जाती हैं, ख़त्म हो जाती हैं।
हम्म। फिर वो कॉम्पिटिटर हो जाते हैं एक दूसरे से। हाँ। ख़त्म हो जाती है ये बात है।
तो ये
अ, यहाँ पर मैं एक सवाल आपसे पूछूँगी कि सब्र और शुक्र जो है वो मेरे ख्याल से तो नाइन्टी परसेंट लोगों की ज़िंदगी से निकल चुका है।
निकल चुका है, लेकिन मेरे ख्याल में सब्र और शुक्र जो है ना ये सबसे बेस्ट है, ये सबसे अच्छा है।
हम्म।
जितना आप अल्लाह का शुक्र अदा करोगे, आप थोड़ी चीज़ से अगर शुक्र अदा करोगे तो अल्लाह उसको बढ़ाता जाएगा।
हम्म।
अल्लाह पाक कहते हैं कि अब जब वो दस्तरखान पे बैठो, आप खाना खा रहे हो, आप रिज़्क में हाथ डालो, बिस्मिल्लाह करके करो, और उसके बाद ख़त्म होने के बाद अगर आपने दाल रोटी खाई है, चटनी से खाई है, उसका शुक्र अदा करोगे, दूसरे टाइम में अल्लाह पाक उससे बेहतर देगा।
हम्म। मेरे ख्याल से आजकल जो बरकत वाली चीज़ें जैसे कि दस्तरखान बिछता था हर घर में तो अब डाइनिंग टेबल आ गई है।
तो वो चीज़ हो गई है, वो एक माहौल ख़त्म हो गया।
ये बरकत की चीज़ें ख़त्म हो गई है।
वो घरों का जो एक माहौल बना होता था ना, वो एक अच्छा लगता था, एक टाइम होता था, इस टाइम खाना बनेगा, इस टाइम दस्तरखान लगेगा, इस टाइम सब सारे खाना, वो एक माहौल वाकई में ख़त्म हो चुका है।
हाँ। बिल्कुल। सब साथ खाना खा रहे हैं। हाँ। मेरे ख्याल से अ, घरों में जब दस्तरखान क्योंकि मैं खुद भी ज़ाहिर सी बात है हम लोग जॉइंट फैमिली में अ, रहते हैं माशाल्लाह से तो अब ज़ाहिर सी बात है लोगों की वर्किंग इतनी ज़्यादा हो गई टाइम नहीं होता है लेकिन एक टाइम पर दस्तरखान लगता है सब बैठते हैं तो सब एक दूसरे के दुख सुख पूछते हैं तो एक मतलब अच्छा लगता है।
जी। जी। बैठते हैं। एक टाइम स्पेंड हो जाता है, टाइम स्पेंड हो जाता है। आजकल वैसे भी टाइम किसी के पास नहीं है।
जी।
बच्चे हैं तो वो अपनी यूनिवर्सिटियों में, बच्ची हैं तो अपनी यूनिवर्सिटी में, अपने दोस्तों में, अपने मोबाइल हैं, और जो है मियाँ बीवी हैं अगर तो वो Business में अपने में ऐसे बिज़ी हो गए कि बच्चों के साथ टाइम नहीं होता।
हम्म।
लेकिन एक टाइम बच्चों में, मियाँ बीवी में या ख़ानदान अगर जॉइंट फैमिली में, तो एक टाइम उनको ऐसा सिलेक्ट एक इतना ऐसा रखना चाहिए कि कुछ टाइम एक दूसरे को दे के एक दूसरे की बातचीत शेयर करें, एक दूसरे से सुनें।
हाँ।
कई घरों में, कई चीज़ों में ऐसी ख़राबियाँ इस वक्त के दौर में ये चीज़ें देखी जाती हैं, जो वालिदैन बच्चों से दूर हैं, बच्चे वालिदैन से दूर हैं, अपनी भी बात शेयर करने का टाइम ही नहीं है और अपनी बात सुनाने का टाइम नहीं है और उनकी सुनने का टाइम नहीं है, इसलिए वालिदैन बच्चों से दूर तो के किए जा रहे होते हैं, एक कमरे से दूसरे कमरे में बैठ के फ़ोन किए जा रहे होते हैं कि ये पानी दे दें, ये फलाना दे दें।
हाँ। मेरे ख्याल से अब तो एक कमरे में बैठ के दूसरे कमरे में मैसेज किए जा रहे होते हैं। हाँ। हाँ।
ये चीज़ होती है कि दूरियाँ पैदा हो रही हैं, इसके
हाँ टेक्नोलॉजी में अगर फायदा है तो नुकसान भी हुआ है।
नुकसान भी हुआ है। देखो टेक्नोलॉजी का फ़ायदा लोगों को, ये चीज़ एक फ़ायदे की है, अगर उसको आप गलत इस्तेमाल करो तो गलत ही नज़रिया होगा।
हम्म। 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 जी।
अगर उसको जो है आप एक फ़ायदे के तौर पे मोबाइल अगर इस्तेमाल करोगे तो वो होगा। लेकिन ये कि ये काफ़ी हद तक ये चीज़ बन चुकी है कि दूरियाँ पैदा हो चुकी हैं। अब वो दस्तरखान वाला टाइम ख़त्म हो चुका हुआ है।
हाँ।
अब डाइनिंग टेबल पे लगा है, किसी के टाइम दस बजे का जाने का तो वो दस बजे जाएगा, दस बजे नाश्ता करेगा, दूसरे का टाइम बारह बजे का, वो बारह बजे नाश्ता करेगा। किसी के पास इतना टाइम ही नहीं कि वो बैठ के एक दूसरे के, वो इतना अच्छा लगता था, वो माहौल होता था, वो शाम के टाइम माँ बाप इकट्ठे बैठते थे, बच्चे भी साथ बैठ जाते थे।
हम्म।
बाप जो होता वो सुबह की सारी बात, दिन की सारी बात आके घर में बताते थे और वो बच्चे भी सुनते थे, वो एक माहौल बन जाता था, एक अच्छा भी लगता था।
हम्म।
लेकिन अब मेरे ख्याल में वो टाइम नहीं है।
मेरे ख्याल से कि टेक्नोलॉजी का जो है वो एक नुकसान मुझे ये लगता है कि पहले घरों में लोग बिन बुलाए मेहमान चले जाते थे, लेकिन अब अगर फ़ोन करते हैं तो लोगों के बहाने शुरू हो जाते हैं।
तो चले जाते थे। तो मान शुरू हो जाते हैं।
ऐसा भी होता है कि हमें कहीं जाना है।
बिल्कुल ये बिल्कुल ये चीज़ भी हो जाती है। पहले ये होता था कि यकीन करो कभी किसी का अचानक आया हुआ मेहमान की खुशी जो होती थी, अचानक आए हुए मेहमान के लिए चाहे आपके पास कुछ भी नहीं है, आपका घर का पका हुआ कुछ भी, लेकिन उसमें एक खलूस होता था।
तो हाँ। हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल।
एक अच्छा एक उसमें सरप्राइज़िंग आना बहुत अच्छा लगता होता था, लेकिन आज का आना तो ये होता है कि पहले छः दिन आठ दिन पहले उसका इन्फॉर्मेशन हो जाती है कि भाई वो आएंगे, वो मैसेज हो जाते हैं, वो कॉल हो जाती है, स्टेटस लग जाते हैं।
और वो सरप्राइजिंग जाना एक अच्छा भी लगता था। हाँ। हाँ। हाँ, बिल्कुल। वो जुस्तजू बाकी नहीं रहती है फिर।
तो वो वाली चाहत अब अब मेरे ख्याल में मेहमानदारी में भी वो चाहत नहीं है, वो बहुत कम हो चुकी है।
हाँ। बहुत कम हो गई है, मेरे ख्याल से है ही नहीं।
मैं बहुत कम ही हो चुकी है वो चाहत।
तो ये इसका सारा जो क्रेडिट है वो महंगाई के ऊपर जाता है मेरे ख्याल से।
महंगाई के ऊपर भी जाता है। असल में महंगाई अब आने वाले के लिए भी मेहमान अल्लाह की रहमत है और इस चीज़ को बहुत अच्छा रिस्क लेके आता है, लेकिन कोशिश लोगों की ये होती है कि अब थोड़ा सा मेहमानों से अवॉइड किया जाए, क्योंकि आने वाले के लिए भी वो बर्डन बन जाता है और जो आगे होता है उसके लिए भी बर्डन बन जाता है।
बिल्कुल। और कहते हैं ना कि मेहमान तो अपने साथ रिस्क लेकर आता है। हाँ।
लेकिन इस चीज़ को सोचना नहीं चाहिए। मैं कहती हूँ कि ये चीज़ें सब अल्लाह की तरफ से होती हैं, जिसका रिज़्क जिसके नव, एक नवाला भी अगर किसी के नसीब में लिखा हुआ ना तो उसको कोई टाल नहीं सकता।
बिल्कुल ऐसे ही बेशक।
तो इस चीज़ को अगर कोई सोच ऐसी करेगा कि कोई मेहमान आ गया तो ये हमारे लिए कोई मुश्किल बन जाएगी, पता नहीं क्या हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता।
हम्म। हम्म।
उनके नसीब में जो होगा वो खा के जाएंगे, वो अल्लाह ने भेजा होगा पहले आपके पास।
बिल्कुल। हम्म। मैना साहब मुझे ये बताइए कि शादीशुदा ज़िंदगी में जो ज़हनी सुकून है वो कितना मायने रखता है?
आ, बिल्कुल आपकी बात ये बहुत अच्छी बात आपने पूछी, बहुत अच्छी बात है कि बिल्कुल यही चीज़ है।
हम्म। या तो ज़हनी सुकून लोग खुद ख़राब करते हैं,
मैं कहती हूँ कि बिल्कुल ये ये असल में मियाँ बीवी दोनों की तरफ से होता है।
बैठे बैठे सोचना, गलत थिंकिंग और उल्टे सीधे ख्यालात आना। हाँ।
अगर जो हस्बैंड होते हैं उनको अपनी ज़िंदगी के बाहर के मामलात बाहर तक रखें, अगर वो अपनी वाइफ का उनको ये पता है कि भाई वो घर के सारा माहौल देख रही हैं, वो घर के तो वो कर दें तो वो फिर घर का एक तो बीवी का ये बाज़ लोगों का ये होता है ना कि नहीं वो तो घर में बैठी हुई है उसने क्या करना है।
हाँ। हम्म, मतलब ऑफिस से आए तो सारा गुस्सा बीवी पे उतार दिया। हाँ।
बाज़ लोगों का ये खाविंदों का ये मियाँ का ये होता है, ये होता है कि बीवी तो घर में बैठी हुई है उसको क्या काम है।
कि कोई काम नहीं है।
हालांकि ऐसा नहीं होता। दोनों बंदों की जो ज़िम्मेदारियाँ होती हैं वो ज़िम्मेदारियाँ अपनी बाखूबी अगर अंजाम देंगे ना तो वो मियाँ और बीवी की बराबर की ज़िम्मेदारियाँ होती हैं।
हम्म।
मियाँ बाहर अगर सर्वाइव करता है, वो कमाता है, वो दूसरों के लोगों में मॉलों में जाता है, उसके लिए भी मुश्किल है। लेकिन एक बीवी अगर घर में रहे कि वो पांच बच्चों की, छः बच्चों की, चार बच्चों की अगर वो परवरिश कर रही है, वो तीन टाइम का उनका खाने का बंदोबस्त कर रही है, देख रही है, उनके कपड़े का, उनके स्कूल का, उनके आने जाने का, मेहमान के आने जाने का, अगर वो सारी चीज़ें इसमें वो कर रही है तो उसकी भी बहुत सारी ज़िम्मेदारियाँ होती हैं।
हम्म।
और ये चीज़ अगर शाम के टाइम अगर खावंद घर पे आके थोड़े से एक दो बोल तारीफ़ के कर देते ना, वो मेरे ख्याल में दिन पूरे की थकावट ख़त्म हो जाती है।
हम्म। हाँ। हाँ, बिल्कुल ऐसे।
और ज़हनी सुकून इसी में होता है कि जब एक दूसरे की को अप्रिशिएट करो, मियाँ बीवी को करे, बीवी बीवी जो है वो मियाँ को करे, तो उसमें ये होता है कि ज़हनी सुकून उस वक्त मिल सकता है इंसान को।
हम्म। हम्म। या बीवी जो होती है वो पूरे दिन की शिकायतें लेके बैठी हुई होती है, अब शौहर घर में आएगा तो बस सब बम फोड़ देना है।
तो हाँ, ये दूसरी तरफ भी यही होता है कि कई दफ़ा ये ये माहौल भी होता है, कई घरों में ये माहौल होता है। बाज़ बीवियों का ये होता है कि वो खाविंदों को खाविंद का ये होता है कि वो बाहर से आएँ तो चलो अपने बाहर का जो जो भी टेंशन है वो घर से बाहर छोड़ के आएँ, वो अपनी बीवी को आके टेंशन वाली पूरा दिन का थकी और बीवी भी होती है।
हम्म।
और बाज़ बीवियों का भी ये होता है कि मियाँ का ये है कि घर में पूरा दिन थका रहा हुआ और वो सारा बाहर के माहौल, बाहर की टेंशनें, बाहर के सारे सिस्टम देखे हुए घर पे आए तो घर पे आने के बाद उसको घर की सारी कहानियाँ लेके बैठ जाओ कि आज मेरे साथ ये हो गया, आज इसने ये बोल दिया, उसने वो बोल दिया, आज मैंने ये कर दिया, मैं ये कर दिया।
हम्म।
ये दोनों बंदे का अंडरस्टैंडिंग किससे घर चलता है।
हम्म।
ये एक दूसरे पे एहसान करने वाली बात नहीं होती कि नहीं खाविंद घर में आए तो वो एहसान करे कि मैं आया हूँ तो मैं इतना कुछ करके आया हूँ, और बीवी घर से खाविंद आने साथ ही वो उस पर बर्डन बन के बैठ जाए कि नहीं मैं घर में थी, मैं पूरा दिन ये ये करके ये सारा, ये एहसान वाली बात नहीं होती।
हम्म।
दोनों मियाँ बीवी की अंडरस्टैंडिंग होगी, दोनों मियाँ बीवी का जो इत्तेफाक होता है वो घर चलाता है और इसमें माहौल अच्छा रह सकता है।
जी जी महनाज़ साहिबा बिल्कुल सही कह रही हैं और आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाई, मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे गुफ्तगू करके, यकीनन हमारे व्यूअर्स को भी बहुत अच्छा लगा होगा।
बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। मुझे भी बहुत अच्छा लगा आपसे मिल के, आपसे बातचीत करके।
जी।
और ये घर बातें जो हैं, ये घरेलू बातें, ये तो हर इंसान की एक ज़िंदगी पे और ज़िंदगी वाकई एक सफ़र है।
जी। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो मज़ीद इंशाअल्लाह जो है वो अगले प्रोग्राम में आपसे गुफ्तगू करेंगे।
ज़रूर इंशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया।
नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है। मुझे अपनी मेज़बान सना नूर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।